कच्चे तेल की किम्तमें तेजी की वजा की बात करें तो अमेरिका के क्रूड इंवेंटरी के आख्रू से सपोर्ट मिल रहा है एक्वाटो और लिबिया ने तेल उत्पादन रोका है नाइजीरिया ने भी तेल का उत्पादन बंद किया है मरम्मत के कारण ओयल फिल्ड बंद होने से कच्चे तेल का उत्पादन घटा है ओयल फिल्ड बंद होने का असर सप्लाई पर दिखाई दिया है सप्लाई में कमी आने के कारण भी कीम्तों में तेजी आई है वही निवेशकों की ओमिक्रॉन के मामलों पर नजरें बनी वी है चीन के जियान शेहर में ओमिक्रॉन के मामलों में तेजी आई है वही निवेशकों की नजर आगे ओपेक प्लस की बैठक पर है 4 जन्वी 2022 को ओपेक प्लस की बैठक होनी है वी रिपोर्ट मार्केट टाइम्स टीम झाल